अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसा कोई शब्द बताइए जो कि आपको बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करता हो, तो आप थोड़ा सोच में ज़रूर पड़ जाएंगे ना। हाँ, अब अगर आपके दोस्त आपसे पूछ रहे हैं तो आप यहाँ पर थोड़ी मस्ती कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक इंटरव्यू में बैठे हुए और तब आपसे पूछा जाएगा कि what is the one word that describes you the best, तो आप थोड़ा सा सोच में ज़रूर पड़ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आप मजाक नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक वर्ड बताना होगा और आप फिर आ, चार पांच जो शब्द हमने सुने होते हैं उन्हीं के ऊपर जाते हैं कि रिलायबल है, लीडरशिप क्वालिटी मेरे अंदर है, ऑनेस्ट है और भी बहुत सारे शब्द। लेकिन क्या आप अपने आप को एक्सप्लेन वहाँ पर कर पाएंगे? तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आ, कैसे आपको अब एक अपने लिए एक वर्ड समझना है, उसका आंसर कैसे बनाना है, इस क्वेश्चन के डेप्थ को समझना है, इस क्वेश्चन का आंसर कैसे करना है समझना है। साथ ही साथ मैं आपको सैंपल आंसर्स भी दूंगा जो आपके काम जरूर आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, लेकिन उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो को आप बिना किसी रुकावट के देख सकें और आगे आने वाले वीडियोज़ भी आपको मिल सके। सो, दोस्तों, जब आप एक इंटरव्यू में जाते हैं तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what word comes to the mind when describing you. तो हम यहाँ पर जानेंगे कि इसका पहले उद्देश्य क्या है। सबसे पहले जानते हैं कि इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन क्यों पूछ रहा है। पहली बात वो जानना चाहता है कि ऐसी कौन सी सबसे बढ़िया क्वालिटी आपके अंदर है जो आ, उनके काम में आ सकती है। तो हो सकता है कि आपके अंदर एक ऐसी क्वालिटी है जिस पर आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करते हैं, आप ज़्यादा उस चीज़ के ऊपर कॉन्फिडेंट हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके सामने रखा गया है। तो जब आप बताएंगे आंसर तो उन्हें पता चलेगा कि हाँ ये जो क्वालिटी इस पर आपको कॉन्फिडेंस है, आप यहाँ पर जो है जब एम्प्लॉय बनकर आएंगे तो आप इस क्वालिटी के साथ तो आगे बढ़ ही सकते। साथ ही साथ आप अपने आप को क्या समझते हैं, ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप अपने आप को किसी एमएलए का बेटा समझ रहे हैं, लेकिन हाँ आप अपने आप को क्या समझते हैं, आपकी अपने बारे में क्या सोच है, क्या थिंकिंग है, वो कोशिश करी जा रही है जानने की। अब आपसे ही पूछा गया कि अपने आप के लिए एक वर्ड बताइए, तो आप यहाँ पर किसी बड़े सेलिब्रिटी का नाम तो ले सकते हैं, बोले मैं शाहरुख खान हूँ या फिर कुछ भी हूँ, बट हाँ आपको यहाँ पर एक क्वालिटी को लेकर के अपने आप को डिस्क्राइब करना होगा, तो वो कोशिश की जा रही है। तो समझिए इस चीज़ को कि आपको जानने की कोशिश की जा रही है, तो आपको एक बहुत ही अच्छे आंसर के साथ आना होगा। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स जो होते हैं दोस्तों, एक आध वर्ड तो बोल ही देते हैं, पर सिर्फ एक क्वेश्चन का आंसर करने के लिए कि हाँ what is the one word that describes you the best, तो I am a leader. अब लीडर कैसे समझाएंगे आप ये समझिए कि अगर आपसे पूछा गया कि चलिए बताइए कैसे आप लीडर हैं, तो उसको इसका एक्सप्लेनेशन कैसे करेंगे आप कि बचपन से लीडर रहा हूँ, क्लास का मॉनिटर रहा हूँ, या फिर कॉलेज में भी मैंने ये ये काम किए हैं, बड़े बड़े टास्क हैंडल किए हैं, टीम संभाली है, या फिर आप बताइए अपने पुरानी जॉब का किसी एक्सपीरियंस को कि हाँ मैंने इस तरीके से किया है। बट यहाँ ज़रूरी होगी कि अगर आप लीडर हैं तो आपने एक एग्जाम्पल तो ज़रूरी है, एक्सपीरियंस तो ज़रूरी है कि आपने ये बता दिया हाँ मैंने ये चीज़ें की, लेकिन साथ ही साथ में आपके कैसे लीडर हैं वो भी बताने की कोशिश करनी है। तो कितना आप लीडर को, लीडरशिप क्वालिटी को समझते हैं वो भी बताने की कोशिश करनी होगी, ताकि आप एक भरोसा दिला सके अपने इंटरव्यूअर को। एक कम्युनिकेशन स्किल होती है, आपको समझना होगा सामने वाला किस हद तक उसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा तब समझेगा, तो आपको वो चीज़ यहाँ पर मेंटेन करनी पड़ेगी। साथ ही साथ practical day to day world में उस वर्ड का क्या मीनिंग आता है वो आपको पता होना होगा, साथ ही साथ डिस्क्राइब भी करना होगा। अगर आप ये चीज़ें नहीं करते हैं तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके इंटरव्यूअर के ऊपर आपका चला जाएगा कि भाई ये जो बंदा है ये खुद ही नहीं पता इसे ये क्या चीज़ है, तो हम कैसे ही जान पाएंगे। तो बस हनुमान नहीं बनना है यहाँ पर, आपको कोशिश करना है कि आप अपनी शक्तियों को पहचानें। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आंसर देते समय किन किन बातों का ध्यान रखें। कोशिश करनी है कि एक वर्क एथिक वर्ड ही यहाँ पर इस्तेमाल करें जिसको आप अच्छे तरीके से डिस्क्राइब भी कर सकते हैं, अपने ऊपर उस चीज़ को समझा भी सकते हैं कि आप कैसे उस वर्ड से कनेक्ट करते हैं। वर्क से रिलेटेड वर्ड बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छे से नौकरी के चांसेस बनेंगे, वरना शाहरुख खान बोलेंगे तो फिर आपको बोला जाएगा कि आप उसी फील्ड में जाकर के काम कीजिए। तो कोशिश करनी है वर्क एथिक वर्ड को लेने की। अब इस वर्ड को तो आपने बोल दिया है, तो थोड़ी सी कोशिश ये भी करनी है कि आप इस वर्ड को अपने ऊपर एक्सप्लेन कर सकें। आप जैसे मैंने कहा था ना, लीडर आपने बता दिया लेकिन आपको उसकी मीनिंग नहीं पता है, तो कोशिश करना है कि इस वर्ड को एक्सप्लेन कर सके, साथ ही साथ अपने ऊपर इंप्लीमेंट भी कर सके कि ये वर्ड मेरे लिए क्यों सही है, मैं अपने आप को क्यों इस वर्ड के अकॉर्डिंग मानता हूँ। ये आपको कोशिश करनी होगी। अब दोस्तों एक आध स्टोरी छोटी सी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करनी पड़ सकती है या फिर करनी चाहिए जब आप आंसर दे रहे हैं कि कैसे आप इस वर्ड के साथ कनेक्ट करते हैं। आपने बोला मैं ऑनेस्ट हूँ, तो एक आध कहानी बताइए कि कब आपकी ऑनेस्टी सबसे ज़्यादा झलक कर आई थी, कब आपने वो काम किए थे जिसमें आप बहुत ज़्यादा ईमानदार नज़र आए थे। अब ये नहीं है कि मुझे दो रुपये पापा के जेब से गिरे और मैंने उन्हें वापस कर दिया तो ये आपकी ईमानदारी है। कुछ अच्छा, कुछ बड़ा सा आपको एक्सपीरियंस बताना होगा, कुछ एग्जाम्पल देना होगा जब आपने एक ईमानदारी वाला काम किया था, आ, वो ज़्यादा यहाँ पर इम्पैक्ट करेगा। साथ ही साथ दोस्तों बोलना चाहूँगा कि be prepared for the question, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो आप थोड़े से सोच में पड़ सकते हो और क्वालिटीज़ में आप कंफ्यूज होंगे, कौन सी बोलूँ, कौन सी बोलूँ, कौन सी बोलूँ, कौन सी बोलूँ। इससे अच्छा है अभी इसी वक्त आप थोड़ा समय निकाल करके, 15-20 मिनट निकाल करके अपने आप के बारे में सोचिए और समझिए कि आपने क्या-क्या चीज़ें परफॉर्म की है अपने लाइफ में और कौन सी क्वालिटी आपको बेस्ट डिस्क्राइब करती है। वैसे मैं यहाँ पर 2-3-4 क्वालिटीज़ के बारे में तो बता ही दूंगा, अगर वो क्वालिटीज़ भी आपको मिल जाती तो उनसे रिलेटेड अपनी स्टोरी, अपना कहानी और उन वर्ड्स का पूरा पूरा मीनिंग आप खोज कर ज़रूर रख लें। चलिए मैं चलता हूँ सैंपल आंसर्स की तरफ लेकर आप लोगों को, ताकि आपको और ज़्यादा क्लियरिटी हो जाए और एक दो वर्ड तो यहाँ पर आपको पता ही चल जाएंगे। तो सबसे पहला वर्ड मैं ले रहा हूँ लॉयल या रिलायबल जिसे बोला जाता है। तो ये अगर क्वालिटी आप बोल रहे हैं, इनमें से दोनों में से कोई भी एक वर्ड आप बोल रहे हैं, एक ही बोलने के लिए कहा गया, तो क्या आंसर आपका हो सकता है, किस तरीके से हो सकता है। देखिए, I am always the first person my friends call because they know I am always there for them. Work ethic word है लॉयल, और आप यहाँ पर क्या बता रहे हैं कि आपकी फ्रेंडशिप में सबसे ज़्यादा आप रिलायबल आपके दोस्तों को नज़र आते हैं। इसका मतलब है कि आप रिलायबल हैं, आप यहाँ पर कहीं ना कहीं एक भरोसा दिलाने वाला काम कर रहे हैं। आगे, नाइट और day I make sure to take care of my people in my life. I put the same effort into making sure my work is done correctly and I am always available to help my team members. आपने जिस तरीके से एक्सप्लेन किया कि मेरे दोस्त मुझे हमेशा जो है कॉल करेंगे, पहले, पहला पर्सन मैं ही रहूँगा क्योंकि मैं रिलायबल हूँ, लोग मुझ पर भरोसा करते हैं। उसी तरीके से अब आपने अपने आप को वर्क से कनेक्ट किया कि उसी तरह से मैं जब मैं काम करूँगा यहाँ पर तो काम में भी वही शिद्दत अपनी दिखाने वाला हूँ और अपने टीम मेंबर्स का हमेशा ख्याल रखने वाला हूँ, उन्हें किसी प्रकार की परेशानी ना हो और उनका मैं हमेशा हेल्प कर सकूँ, इस तरीके का मेरा बिहेवियर है। दूसरा आंसर लेते हैं कि दो वर्ड्स और लेते हैं हम, तो दूसरा वर्ड जो है वो है मोटिवेटेड या लीडर। अगर आप मोटिवेटेड बोल रहे हैं, लीडर बोल रहे हैं, तो भी ये आंसर जो है आपके लिए काम में आ जाएगा। तो चलिए इस, इस, इस आंसर को देखते हैं। I tend to be very driven in my approach to life and work. Throughout college, I was active in three, three clubs, worked full time and still managed to graduate at the top of my class. तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आप मोटिवेटेड हैं, ये आपने पहली लाइन में समझा दिया कि मैं हमेशा जो है आ, काम में रहने की कोशिश करता हूँ, मैं मोटिवेटेड रहता हूँ। दूसरी बात आप ये भी बता रहे हैं कि मैं टाइम मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छे से कर लेता हूँ, मैंने तीन क्लब्स में रहने के बावजूद भी अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से करी। As the oldest sibling I have always been somewhat of a leader. अब आप यहाँ पर ये भी बता रहे हैं कि आप जो है अपने घर के सबसे बड़े भाई या बहन जो भी हैं, तो आप एक लीडर वाले चीज़ आपके अंदर हमेशा से रही है और वो चीज़ होती है, आपको पता है हमारे घर के जो बड़े होते हैं वो लीड कर रहे होते हैं कहीं ना कहीं हमें, तो ये भी आप यहाँ पर बता रहे हैं। साथ ही साथ my brothers and sisters constantly look up to me for advice and I try to be the person others would be confident to follow. अब आपको ये जिम्मेदारी का पता है कि अगर आप एक लीडर हैं तो लोग आपसे जो है एक्सपेक्ट करते हैं कुछ, और आप चाहे वो एडवाइस ही क्यों ना हो, और आप उस चीज़ के लिए हमेशा तैयार होते हैं, आप कोशिश करते हैं कि आप हेल्प कर सकें। तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पर बता रहे हैं कंपनी को कि एक लीडर वाली चीज़ मेरे अंदर हमेशा से रही और मैं लीडर बनने के लिए रेडी हूँ या मैं लीडर हूँ हमेशा से। तो ये क्वालिटी आपके अंदर है। देखिए वन वर्ड में आपने डिस्क्राइब भी कर दिया, अपनी पूरी लाइफ की जर्नी आपने यहाँ पर खोल कर रख दी और बता दिया कि ये वर्ड मुझे क्यों डिस्क्राइब करता है, तो बहुत ही अच्छा आंसर आपके लिए होगा और आपको एम्प्लॉय बनाने में उन्हें बिल्कुल भी संकोच नहीं होगा। तो कोशिश कीजिए इस तरीके का आंसर, आंसर देने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो कैसा लगा है। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।